यात्रा तेलंगाना राज्य के संगारेड्डी से सुबह प्रारंभ हुई। युवाओं को रोजगार प्रदान करने और दैनिक आवश्यकता वाली वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि को नियंत्रित करने में वर्तमान सरकार की विफलता को उजागर करने के लिए यात्रा निकाली जा रही है। जीमैट फाउंडेशन दिल से यात्रा का समर्थन करता है और लोगों के लिए रोजगार मेले की व्यवस्था करके युवाओं के लिए नए स्टार्टअप शुरू करने में योगदान देता है। यह उद्यमी कैरियर शुरू करने का अवसर प्रदान करता है। दर्शकों से अनुरोध है कि वे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नवयुवकों में बेरोजगारी की समस्या को लेकर सरकारी तंत्र के विरुद्ध पद यात्रा कन्याकुमारी से कश्मीर तक चलेगी। रास्ते में अलग अलग लोग मिलते हैं और नृत्य करते हैं और तेलंगाना में राहुल गांधी के साथ अपनी समस्याएं साझा करते हैं। Bharat Jodo yatra के यादगार पलों को ताज़ा रखने के लिए तस्वीरों में कैद किया है।
शुरू हुई। यात्रा में कई मुद्दे उठाए जा रहे हैं, जिसमें एक अहम मुद्दा है अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि बेरोजगारी। सभी युवा सड़कों पर उतरकर राहुल गांधी को समर्थन दे रहे हैं। इसी क्रम
जॉब ही जॉब वीडियो द्वारा हम राहुल गांधी की भारत जोड़ो मिशन का समर्थन करते हैं और लोगों को रोजगार पाने के लिए स्वयं के साधन जुटाने के लिए प्रेरित करते हैं, क्योंकि सरकार नौकरी देने में असमर्थ है। सबसे पहले हमें युवाओं की मानसिकता बदलने की जरूरत है। उन्हें सूचित किया जाना चाहिए कि प्रचलित सिस्टम में सरकारी नौकरियां मिलना असंभव है। साथ ही अभिभावकों को मान लेना चाहिए कि वर्तमान प्रतिकूल परिस्थितियों में सरकारी नौकरियां आने वाले 25 से 30 वर्षों तक नहीं मिल सकती है। इसके अतिरिक्त प्रोफेशन संस्थानों की वर्तमान शिक्षा प्रणाली को बदलने की आवश्यकता भी है। थ्योरी विषयों में परीक्षा का तुरंत बहिष्कार कर डिग्री डिप्लोमा केवल प्रैक्टिकल परीक्षाओं द्वारा प्रदान किया जाना चाहिए। एग्जामिनेशन सिस्टम में बदलाव से यूपीएससी, आईएएस और गेट जैसी क्वालिफाइंग एग्जाम आयोजित करने की प्रथा बंद हो जाएगी।
इस प्रकार माता-पिता की खून पसीने की कमाई पेपर लीक और कई अन्य भ्रष्टाचार के कारणों से बर्बाद नहीं होगी। ये सभी बदलाव राहुल गांधी की तपस्या यात्रा को सफल बनाने में योगदान देंगे। युवाओं को नए स्टार्टअप और उद्यमशीलता कैरियर शुरू करने के लिए स्किल्स सीख कर नौकरी करने के अवसर के प्रदान किए जा रहे हैं। नौकरियों को तीन चरणों में वर्गीकृत किया है। स्कूल के विद्यार्थी। एक, कक्षा छः से आठवीं लेवल के स्कूली छात्रों को कंप्यूटर सीखने और उसके विभिन्न उपयोग करने की स्किल्स सिखाई जाती है। दो, कक्षा नौवीं से दसवीं लेवल के स्कूली छात्रों को स्मार्ट ज्योमेट्री कॉन्सेप्ट को सिखाने और उन्हें बुद्धिमान, अभिनव और आविष्कारशील बनाने में आवश्यक करते हैं। तीन, कक्षा ग्यारहवीं से बारहवीं लेवल के स्कूली छात्रों को सॉफ्ट ऐप्स बनाने में और उपयोग करने की विधि सिखाने में सहयोग। Graduate job fair. एक P G D C A, M B A, B C A, B B A आदि कोर्स में डिग्री डिप्लोमा प्राप्त छात्रों को जॉब फेयर में रजिस्ट्रेशन के लिए शैक्षिक योग्यता, निवास प्रमाण पत्र या Aadhaar card, passport size photo आदि के साथ उपस्थित होना होगा। दो, लक्ष्योन्मुख परिणामों पर काम करने के लिए छात्रों को समूहों में साक्षात्कार के लिए उपस्थित होना होगा। उद्यमिता विकास। एक सिलेक्टेड छात्रों को ट्रेनिंग मॉड्यूल्स वितरित करने के लिए समूहों में काम करना होगा। दो, इंजीनियरिंग स्नातक बीओटी और सोशल इंजीनियरिंग परियोजनाओं में काम करने के लिए प्रेरित किया जाता है। जीमैट फाउंडेशन द्वारा रोजगार मेला। रोजगार सह कौशल मेला दुर्ग भिलाई के कॉलेजों से PGDCA, BCA, BBA, BEd, MBA, BCom, BSc degree diploma करने वाले छात्रों के लिए आयोजित है। पंद्रह नवंबर तक किसी भी कार्य दिवस पर सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे के बीच छात्र रिपोर्ट कर सकते हैं और नियुक्ति के लिए पंजीकरण कर सकते हैं।
आवेदक शैक्षिक योग्यता, निवास प्रमाण पत्र या आधार कार्ड, पासपोर्ट आकार की फोटो आदि के साथ उपस्थित होकर रजिस्टर हो सकते हैं। पद की जानकारी के लिए संपर्क करें। मासिक वेतन कार्य कुशलता के अनुसार दस हजार से बीस हजार रुपये। उम्र 18 से 35 वर्ष। काम मोबाइल का उपयोग करके फुल टाइम अथवा पार्ट टाइम के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। वर्क फ्रॉम होम भी ऑप्शन हो सकता है। पोस्ट मैनेजमेंट ट्रेनिंग संगठन जीएमएट फाउंडेशन एबी आठ आदर्श नगर दुर्ग छत्तीसगढ़। केवल जरूरतमंद व्यक्ति ही संपर्क करें। फोन नंबर नौ सात पाँच पाँच शून्य तीन नौ छः शून्य पाँच।
से राहुल गांधी कन्याकुमारी से लेकर के कश्मीर तक साढ़े तीन हजार किलोमीटर Bharat Jodo yatra निकाले हुए हैं। जिस तरीके से उनको जन समर्थन मिल रहा है या उनको यात्रा में शामिल होने के लिए जन सैलाब उमड़ रहा है, उससे पूरी तरीके से बीजेपी बेचैन हो गई। और यही वजह है कि आए दिन कहीं न कहीं के बड़े बड़े लीडर जो है बीजेपी छोड़ करके कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं, क्योंकि अब बीजेपी के जितने बड़े बड़े लीडर हैं, वो चाहे प्रदेश के हों चाहे केंद्र के हों, उनको अब लगने लगा है कि भविष्य सुरक्षित जो है आने वाले समय में कांग्रेस में होगा, क्योंकि जिस तरीके से मोदी जी की मनमानी को लेकर के, महंगाई और बेरोजगारी को लेकर के और राहुल गांधी जन जन में जा रहे हैं और जन विरोधी कानून जो मोदी जी ने बनाया है जीएसटी को लेकर के एवं नोटबंदी को लेकर के, उसको जनता के बीच में जिस तरीके से राहुल गांधी जन जन तक पहुंचा रहे हैं, उससे पूरा देश राहुल गांधी के साथ खड़ा दिख रहा है। एवं।